प्यारे बच्चों, LGR Study में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि विज्ञान में जो है अभी हम लोग नियंत्रण एवं समन्वय चैप्टर पढ़ाई कर रहे हैं और आज जो है हम लोग काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने वाले हैं नियंत्रण एवं समन्वय के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं। हम मुख्य रूप से जो है पादप में समन्वय आज पढ़ने वाले हैं। देखेंगे कि पादप में नियंत्रण और समन्वय का काम जो है कैसे होता है, किसके हेल्प से होता है और इससे संबंधित बहुत सारे चीज़ों को पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। हम लोग पढ़ने वाले हैं पादप में समन्वय। तो याद रखिएगा कि पौधों में एक अलग प्रकार की गति पाई जाती है जिसे उद्दीपन की क्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? जिसे उद्दीपन की क्रिया कहते हैं। मनुष्य में और जीव जंतुओं में गति जो पाई जाती है वो स्थानांतरित गति पाई जाती है, यानी कि एक जगह से दूसरे जगह आप जा सकते हैं मनुष्य, लेकिन पौधे एक जगह से दूसरे जगह नहीं जा सकते हैं। इसमें स्थानांतरित गति नहीं पाई जाती है। इसमें एक अलग प्रकार की गति पाई जाती है जिसे उद्दीपन की क्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? उद्दीपन की क्रिया। पौधों में तंत्रिका तंत्र नहीं होता, ये आप ध्यान रखें, परंतु इसमें बाहरी उद्दीपनों को ग्रहण करने की क्षमता होती है। इसमें जो है आपको पता होना चाहिए कि तंत्रिका तंत्र नहीं होता है, परंतु इसमें बाहरी उद्दीपन को ग्रहण करने की क्षमता होती है। बाहर से अगर कोई इसको टच करे या फिर इसको एहसास हो किसी चीज़ों का तो ये उसको ग्रहण कर सकता है तथा इसके कारण इसमें गति भी होती है। उसे अनुवर्तन या अनुवर्तनी कहते हैं। किसी बाहरी प्रभाव के कारण पौधे में जो गति होती है उसे ही अनुवर्तन या अनुवर्तनी कहते हैं। तो आप अनुवर्तन या अनुवर्तनी अगर पूछा जाए कि किसे कहते हैं तो आप ऐसे परिभाषित कर सकते हैं। अब बात करेंगे हम लोग जो है अनुवर्तन के बारे में, अनुवर्तन के प्रकार को पढ़ेंगे। तो मुख्य रूप से चार प्रकार का अनुवर्तन आपको पढ़ाई करना है। कितने प्रकार का? चार प्रकार का। पहला है प्रकाशानुवर्तन, यानी कि प्रकाश के प्रभाव में पौधा में गति। दूसरा है गुरुत्वानुवर्तन, यानी कि गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव के कारण पौधे, पौधा के अंग में गति। और रासायनिक परिवर्तन, इसको रसायना अनुवर्तन भी कई जगह पे लिखा गया है। तो रसायना अनुवर्तन रहे या रासायनिक अनुवर्तन रहे, बात दोनों बराबर होगा। तो रासायनिक अनुवर्तन यानी कि रसायन यानी कि केमिकल के प्रभाव में पौधा, पौधों के अंगों में जो गति है वही रसायन अनुवर्तन कहलाता है।
और है जलानुवर्तन, यानी कि जल के प्रभाव में पौधा के अंगों में गति जो है वो जलानुवर्तन कहलाता है। अब इस चारों अनुवर्तन को डिटेल में हम लोग सीखेंगे। तो आइए बात करते हैं सबसे पहले प्रकाशानुवर्तन के बारे में। एग्जाम में अगर आपसे पूछा जाए प्रकाशानुवर्तन किसे कहते हैं, तो बोलिएगा कि पौधों का प्रकाश, मुख्य रूप से सूरज का प्रकाश, टॉर्च का प्रकाश नहीं, सूरज का प्रकाश। तो बोलेंगे पौधों का प्रकाश की ओर बढ़ना या गति करना प्रकाशानुवर्तन कहलाता है। कई बार आप देखे होंगे कि पौधा प्रकाश की ओर गति करते हैं, इसे ही प्रकाशानुवर्तन कहते हैं। यह गति तने तथा पत्तियों में स्पष्ट दिखाई देती है। तो प्रकाशानुवर्तन किसमें हो सकती है? तना में हो सकता है और पत्तियों में हो सकता है। अब हम बात करेंगे इसके एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एग्जाम्पल के बारे में। देखिए, मान लीजिए कि ये घर है, ठीक है, ये घर है और इस घर में ये यहाँ पर विंडो है, मान लीजिए विंडो यानी कि खिड़की है। अब इस कोना में आपने क्या कर दिया, लगा दिया टेबल, और इस कोना में टेबल लगा करके इसने यहाँ पर आपने गमला लगा दिया और इस वाले गमला में आपने रख, आ, लगा दिया पौधा, ठीक है, और ये पौधा कुछ यहाँ पर फल फूल रही है। लत्ती है, मुख्य रूप से याद रखिएगा, लत्ती जानते हैं ना, लत्ती, लता जिसको कहते हैं। मान लीजिए कि ये लता है, क्या है, लता है। तो कुछ दिन के बाद देखिएगा कि ये पौधा गति करते हुए इस खिड़की से बाहर निकल जाएगा। कहाँ निकलेगा? खिड़की से बाहर निकल जाएगा। यानी कि पौधा जो है प्रकाश की ओर गति किया, किसकी ओर गति किया? प्रकाश की ओर गति किया। जिधर से प्रकाश आ रही थी उधर होकर के ये क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ पर पौधा में जो खिड़की के बाहर की ओर गति हुई वो किसके कारण हुई? तो प्रकाश के कारण गति हुआ यहाँ पर, ठीक है। तो याद रखने योग्य बात आपके लिए यही है कि पौधा में प्रकाश के कारण जो गति होती है उसे ही प्रकाशानुवर्तन कहते हैं, और प्रकाश के कारण तना और पत्ती में गति देखा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी गया है कि प्रकाशानुवर्तन में कौन से अंग भाग लेते हैं, तो याद रखिएगा तना और पत्ती ही प्रकाशानुवर्तन में भाग लेते हैं। दूसरा है गुरुत्वानुवर्तन। गुरुत्वानुवर्तन क्या है? आप सभी गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में जरूर जानते हैं। आप जानते हैं कि पृथ्वी के केंद्र की ओर सभी चीज़ों को पृथ्वी खींच रही है, इसे ही गुरुत्वानुवर्तन कहते हैं। सभी चीज़ें जब हम ऊपर से छोड़ते हैं, फेंकते हैं तो नीचे आके गिरता है। ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण होता है। तो पृथ्वी में एक विशेष प्रकार का बल पाया जाता है जिसके कारण सभी वस्तु पृथ्वी के केंद्र की ओर खींची जाती है, इसे गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। तो याद रखिएगा गुरुत्वानुवर्तन क्या है, आप सभी जानते हैं। मान लीजिए मिट्टी है, ठीक है, यहाँ पर कोई आप बीज डालते हैं, क्या डालते हैं? बीज। बीज बोते हैं खेत में मुख्य रूप से मान लीजिए। तो होता क्या है, बीज का अंकुरण होता है। अंकुरण होने के बाद बीज का जो पत्ती वाला भाग है वो ऊपर जाता है, ठीक है, आपने देखा होगा, और बीज का जड़ वाला भाग जो है वो नीचे आता है, ठीक है। तो जड़ का गति किधर की ओर हुआ? गुरुत्वाकर्षण बल के दिशा में जड़ का गति हुआ, और पत्ती का जो गति है वो सूरज के प्रकाश के ओर हुआ। पत्ती का गति किधर हुआ? ऊपर की ओर हुआ। ऊपर कौन है? सूरज का प्रकाश है। तो यहाँ पर जो पत्ती का गति है ना, ये प्रकाशानुवर्तन का उदाहरण है। लेकिन जो जड़ का गति है, जड़ नीचे बढ़ता आप सभी को पता है, <clears throat> तो जड़ का जो गति है वो गुरुत्वानुवर्तन का उदाहरण है, क्योंकि जड़ ग्रेविटेशन के दिशा में यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल की दिशा में बढ़ रहा है। गुरुत्वाकर्षण बल की दिशा में कौन बढ़ रहा है? जल, जड़ बढ़ रहा है। तो इसीलिए हम इस जड़ के गति को गुरुत्वानुवर्तन बोलेंगे। तो यहाँ पर लिखा भी है कि पौधों की जड़ों तथा पृथ्वी के गुरुत्व दिशा, पौधों की जड़ों का पृथ्वी के गुरुत्व, एक मिनट भाई साहब, एक मिनट, एक मिनट, यहाँ पर ही थे। हाँ, चीज़ क्या है कि पौधों की जड़ों का पृथ्वी के गुरुत्व की दिशा में बढ़ना या गति करना गुरुत्वानुवर्तन कहलाता है। देख सकते हैं सिंपल एग्जांपल के हेल्प से आप यहाँ पर समझ पा रहे होंगे। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं बातों को। आगे बढ़ेंगे एंड गुरुत्वानुवर्तन के बाद रसायनानुवर्तन समझने वाले हैं। कई बार आप खेतों में खाद डालते हैं, तो खाद क्या है? केमिकल है, यानी कि रसायन है। और खाद की तो छोड़िए, कुछ नेचुरल केमिकल की ओर भी पौधा अट्रैक्ट होता है। जैसे देखिए, हम तो सीधा समझिए कि रासायनिक पदार्थ के ओर पौधों का जो गति होता है उसे ही कहते हैं रसायनानुवर्तन। स्टैंडर्ड रूप में बोलेंगे कि किसी विशेष रासायनिक पदार्थ की ओर मुड़ना रासायनिक अनुवर्तन या रसायनानुवर्तन कहलाता है। अगर इसका एग्जाम्पल देखा जाए तो एक एग्जाम्पल तो हमने यहाँ पर दे दिया कि पराग नलिका का अंडाशय की ओर वृद्धि करना रसायनानुवर्तन का कारण है। दूसरा बात क्या है कि अगर आपका ये खेत है, ठीक है, ये पौधा लगा हुआ है, मान लीजिए कि ये क्या लगा रखा आपने, पौधा लगा रखा है। होगा क्या, ये इसका जड़ है, इसका क्या है, जड़ है, याद रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर, यहाँ पर इस मिट्टी में यहाँ पर आपने क्या किया, खाद डाल दिया। क्या डाला, खाद यानी कि केमिकल, जल में मिला करके घोल करके आपने यहाँ पर केमिकल डाल दिया। तो आपके पौधों का जो जड़ है ना वो इधर की ओर गति करेगा, यानी कि इधर की ओर बढ़ना शुरू कर देगा। तो ये किसके कारण बढ़ रहा है, तो जल और खाद यानी कि केमिकल के कारण बढ़ रहा है। तो इसे मुख्य रूप से हम रसायनानुवर्तन कहेंगे, क्योंकि केमिकल की ओर ये गति कर रहा है तो रसायनानुवर्तन होगा, ठीक है। ये आपने समझा। अब बढ़ेंगे आगे, एक मिनट, अगले चीज़ों को समझिएगा ध्यान से। अब रसायनानुवर्तन के बाद अब हम बात करेंगे जलानुवर्तन के बारे में। अनुवर्तन क्या है, अनुवर्तन एक प्रकार का गति है। अब अनु रसायनानु जलानुवर्तन नाम में ही लिखा हुआ है जलानुवर्तन, यानी कि जल के ओर पौधा के गति को जलानुवर्तन कहते हैं। लिखे भी हैं, पौधों की जड़ों का, किसका, जड़ों का, जल की, जल स्रोत की दिशा में बढ़ना जलानुवर्तन कहलाता है। जलानुवर्तन कैसे आप देख सकते हैं, होगा क्या, मान लीजिए कि ये आपका खेत है, मिट्टी है, मान लीजिए यहाँ पर कोई आप पौधा लगा रखे हैं, ठीक, ये पौधा लगा हुआ है यहाँ पर, इसका जड़ अभी ऐसे विकसित है मान लीजिए, ठीक है। अब इसको पानी आप मत दीजिए, पानी आप यहाँ पर दीजिए, टीप जानते हैं ना, टीप, यहाँ पर क्या कीजिए, टीप डाल दीजिए, ठीक है। आ, ऐसा वाला टीप जानते होंगे जिससे हम क्या करते हैं, मिट्टी तेल वगैरह ढारने के लिए इसका यूज़ करते हैं। यहाँ पर टीप डाल दीजिए। अब यहाँ इसमें पानी भर दीजिए, इसमें क्या भर दीजिए, पानी। वो पानी क्या करेगा, तो वो पानी इतना क्षेत्र के ज़मीन को भिगो देगा। इतना क्षेत्र के ज़मीन को क्या करेगा, भिगो के रखेगा। इसमें पानी धीरे धीरे टपकेगा। तो अब इधर पानी नहीं है, यहाँ पानी है, तो ये पौधा क्या करेगी, इधर देखेगी कि पानी है तो इधर गति करना शुरू कर देगी। इधर गति करना क्या कर देगी, शुरू कर देगी पानी की ओर। तो पौधा, पौधा के जड़ का जो गति है यहाँ पर पानी की ओर हो रहा है। किसकी ओर हो रहा है, पानी की ओर। तो यहाँ पर लिखे हैं कि पौधों की जड़ों का जल स्रोत की दिशा में बढ़ना जलानुवर्तन कहलाता है। जल स्रोत की दिशा में बढ़ रहा है यानी कि क्या हो रहा है, जलानुवर्तन हो रहा है। तो आप आराम से जलानुवर्तन को इस तरीका से क्या कर सकते हैं, समझा सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगले चीज़ों को यहाँ पर हम लोग सीखने समझने की कोशिश करेंगे। ये है नास्टिक गतियाँ। क्या है नास्टिक गतियाँ, यहाँ समझिएगा क्या होता है। अभी तक जो गतियाँ आपने देखा वो किसी न किसी के प्रभाव में हो रहा है, या तो जल के प्रभाव में, या सूरज के प्रकाश के प्रभाव में, या गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव में, या रासायनिक पदार्थ के प्रभाव में आकर के पौधा गति कर रही है। लेकिन अब हमें पढ़ना है नास्तिक गतियाँ। ये क्या है? देखिए, नास्तिक गतियाँ क्या है? जो किसी के प्रभाव में नहीं होती, ऑटोमेटिक होती रहती है। नास्तिक गतियाँ किसे बोलेंगे? तो बोलिएगा कि ऐसी गति जो किसी भी प्रकार के उद्दीपन के उद्दीपन से स्वतंत्र होती है उसे नास्तिक गति कहते हैं। किसी भी प्रकार के उद्दीपन से जो क्या हो स्वतंत्र हो उसे क्या कहते हैं? नास्तिक गति कहते हैं। तो आप समझ सकते हैं चीज़ों को। अब है अनुकुंचन। अनुकुंचन क्या है? देखिए, कुछ ऐसे पौधे हैं, कुछ ऐसे पौधे हैं जिसको छूने पर वो संकुचित हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? संकुचित हो जाते हैं, यानी कि वो सिकुड़ जाते हैं, या सूरज के डूबने पर भी वो संकुचित हो जाते हैं, सिकुड़ जाते हैं। तो उसी गति को कहते हैं अनुकुंचन। देखिए अनुकुंचन है क्या? देखिए अगर पूछेगा एग्जाम में कि अनुकुंचन क्या है तो बोलिएगा हाथ से छूने पर अथवा सूर्य के डूब जाने पर कुछ पौधों की पत्तियों का संकुचित होना, यानी कि पौधे की पत्ती का सिकुड़ जाना, सट जाना, अनुकुंचन कहलाता है। क्या कहलाता है? अनुकुंचन कहलाता है। जैसे कि अगर बात करें तो आंवला, आंवला का पत्ता बहुत छोटा छोटा होता है, सूरज के डूब जाने पर आंवला का पत्ता सट जाता पूरा, ठीक है। चिरैता भी है और अमलतास एवं ऐसे ही कुछ अन्य पौधों की पत्तियां सूरज के डूबते ही संकुचित होने लगती हैं। सूरज जैसे ही डूबता है तो आंवला, चिरैता या फिर अमलतास का जो पत्ता है वो एकदम सिकुड़ सा जाता है। और छुई मुई या इसी का दूसरा नाम है लाजवंती की पत्तियां हाथ से स्पर्श यानी कि छूने पर, हाँ, स्पर्श करने पर यानी कि छूने पर मुरझा जाती हैं। तो छुई मुई है, मान लीजिए ये छुई मुई का क्या है, पत्ता है, ऐसे छुई मुई का डाढ़ी होता है, इसमें पत्ता लगा हुआ है। जैसे ही आप छुएंगे तो इसका पत्ता पूरा एकदम डाढ़ी में सट जाएगा, जैसे लगेगा कि मुरझा गया। तो छूने से उसके पत्ता में गति आ रहा है भाई साहब, तो इसी को कहते हैं अनुकुंचन। इसे क्या कहते हैं? अनुकुंचन कहते हैं। अब हम लोग पढ़ने वाले हार्मोन। तो हार्मोन में पादप हार्मोन और जंतु हार्मोन दोनों पढ़ाई करना है आप लोगों को। तो अब हम लोग पहले पादप हार्मोन पढ़ेंगे, फिर जंतु हार्मोन पढ़ेंगे। तो चलिए जानते हैं कि पादप हार्मोन क्या है, इसके बारे में सब कुछ जानेंगे। अगर एग्जाम में पूछा जाए पादप हार्मोन क्या है तो बोलिएगा पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय कुछ विशिष्ट रासायनिक पदार्थों द्वारा होता है, जिन्हें पादप हार्मोन कहते हैं। पौधों के लंबाई में वृद्धि, पौधों के फलों का पकना, पत्तों का गिरना, ये सभी एक रासायनिक पदार्थ के कारण होता है और उसी रासायनिक पदार्थ को हम हार्मोन कहते हैं। क्या कहते हैं? हार्मोन कहते हैं। और पौधों में भी मुख्य रूप से जो बच्चों का जनन है, मतलब बीजों का जो निर्माण है वो हार्मोन के कारण ही होता है, तो वो भी है एक तरह से। तो बोलिएगा कि पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय कुछ विशिष्ट रासायनिक पदार्थों द्वारा होता है जिन्हें पादप हार्मोन कहते हैं। अब बढ़ेंगे हम आगे, पादप हार्मोन के कार्य को पढ़ने वाले हैं। तो समझिए पादप हार्मोन के क्या कार्य हैं। अगर एग्जाम में पूछे पादप हार्मोन के कार्य को लिखें तो बोलिएगा कि जड़, तना और पत्तियों की वृद्धि को नियंत्रित करना। पादप हार्मोन का पहला काम क्या है? जड़ को, तना को और पत्तियों की वृद्धि को नियंत्रित ये करता है। दूसरा है प्रकाशानुवर्तन, गुरुत्वानुवर्तन और नास्टिक गतियों का नियंत्रण। प्रकाशानुवर्तन या गुरुत्वानुवर्तन या नास्टिक गति का जो नियंत्रण है वो भी पादप हार्मोन के कारण ही होता है। फलों को सॉरी फूलों को खिलना एवं फलों का पकना, ये भी पादप हार्मोन के कारण ही होता है। बीजों की प्रसुप्ति भंग करना, ये भी पादप हार्मोन के कारण होते हैं। तो पादप हार्मोन का ये सारा कार्य आप याद रखें। नेक्स्ट है कुछ महत्वपूर्ण पादप हार्मोन एवं उनके कार्य पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहला महत्वपूर्ण पादप हार्मोन जो है वो ऑक्सीन है। ऑक्सीन का क्या काम है? पहला काम, यह हार्मोन पौधों की तनों की वृद्धि में सहायक होता है। पौधा के तना का जो वृद्धि होगा वो किसके कारण? तो ऑक्सीजन के कारण होता है। दूसरा, यह बीजों के अंकुरण को बढ़ाता है। बीज में अंकुरण के प्रभाव को क्या करता है? ऑक्सीजन बढ़ाता है। तीसरा याद रखें कि यह जाइलम उत्तकों के विकास में सहायक हैं। चौथा याद रखें कि यह बीजहीन फलों के उत्पादन में सहायक है। कुछ ऐसे फल होते हैं जिसमें बीज नहीं होते हैं, तो भाई साहब जब बीज नहीं होगा तो उसका नया पौधा कैसे विकसित होगा? तो हम आपको बताए हैं कि कायिक प्रवर्धन के द्वारा नया पौधा का विकास होता है बीज न होने पर। तो यहाँ पर जो है बीजहीन फलों के उत्पादन में ये सहायक होता है। एग्जाम में पूछेगा कि बीजहीन फलों के उत्पादन में कौन से हार्मोन सहायक है, तो बोलिएगा ऑक्सीन। अब बात करेंगे हम दूसरा हार्मोन का जिबरेलिन के बारे में। जिबरेलिन क्या है? जिबरेलिन, जिबरेलिन एक पादप हार्मोन है। इसका कार्य ध्यान रखिएगा, याद रखिएगा कि जिबरेलिन के क्या-क्या कार्य होते हैं। तो बोलिएगा पहला कार्य, पहला कार्य जो है इसका मुख्य कार्य पौधों के स्तंभ की लंबाई में वृद्धि करना है। स्तंभ का जो लंबाई है वो लंबा करना इसका काम है। दूसरा काम है यह पत्तियों और फूलों की वृद्धि में सहायक है। पत्ती और फूल के वृद्धि में सहायक है। और जिब्रेलिन भी जो है वो बीजहीन फलों के विकास में सहायक है। बीजहीन फल का विकास कैसे होगा ये जिब्रेलिन भी तय करता है, यानी कि जिब्रेलिन के हेल्प से भी बीजहीन फलों का विकास किया जा सकता है। अगला साइटोकाइनिन, ये क्या है सब? तो यह कोशिका द्रव्य को विभाजित करने का कार्य करते हैं तथा क्लोरोफिल को नष्ट होने से बचाता है। क्लोरोफिल को नष्ट होने से और कोशिका विभाजन को आ, विभाजन जो है करने से ये काम करते हैं। तो साइटोकाइनिन के बारे में ये आप याद रखें। नेक्स्ट हम बात करेंगे अगला एब्सिसिक एसिड यानी कि एब्सिसिक अम्ल के बारे में। तो याद रखिएगा एब्सिसिक अम्ल क्या, देखिए यह हार्मोन पत्तियों को मुरझाने तथा झरने में सहायक होता है। पत्ती का मुरझा करके गिरने में सहायता करता है, आप जानते हैं। अब अब तो कहेंगे कि सर पत्ती का मुरझाना और उसका गिर जाना तो मतलब एक गलत काम हुआ पौधों के लिए। नहीं, ऐसा बात नहीं है। कई पौधे ऐसे हैं जो साल में अपना सभी का सभी पत्ता क्या करता है, गिरा देता है। तो सभी का सभी पत्ता गिरा देता है तो पत्ती को गिराना भी जरूरी है। जो पतझड़ वन है जैसे कि बरगद, पीपल, इसके बाद नीम के पेड़, बात करें तो आंवला का पेड़, ये सभी ऐसा पेड़ है जो साल में एक बार या दो बार अपना सारा पत्ता बसंत के टाइम पर गिरा देता है। तो पत्ते को गिराने में जो सहायक है वो एब्सिसिक अम्ल है तथा कलियों की वृद्धि एवं अंकुरन को रोकता है। कली के वृद्धि को रोकता है और अंकुरन को भी ये क्या करता है, रोकने का काम करता है एब्सिसिक एसिड यानी कि एब्सिसिक अम्ल। अब बात करेंगे हम अगले हार्मोन के बारे में। अगला हार्मोन है एथिलीन। इसका मुख्य कार्य फलों को पकाना है। एथिलीन एक हार्मोन है जिसके हेल्प से फल पकते हैं। आ, किस विधि से? तो मतलब कह सकते हैं इसको प्राकृतिक विधि से, नेचुरल तरीका से। इसके बाद ट्राउमेटिन है, कैलीन है, ये सारे के सारे एग्जाम्पल हैं पादप हार्मोन के। तो सात पादप हार्मोन तो आप जरूर याद रखें। बढ़ते हैं आगे। अब कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन करने वाले हैं जो NCERT से रिलेटेड है, तो ध्यान से समझिएगा। पादप हार्मोन क्या है? सबसे पहला क्वेश्चन है पादप हार्मोन क्या है। तो तभी से हम लोग पूरा डिटेल में पढ़ के आए हैं कि पादप हार्मोन क्या है। तो बोलिएगा कि वे जटिल रासायनिक पदार्थ, हार्मोन क्या होते हैं? केमिकल होते हैं, रासायनिक पदार्थ होते हैं जिनका संश्लेषण पौधों के विभिन्न भागों में होता है, यानी कि ये हार्मोन पौधा के अलग-अलग भागों में बनते हैं जो अपने संश्लेषण क्षेत्र से दूर स्थित क्रिया क्षेत्र में विसरण द्वारा पहुंचते हैं। किस विधि से एक अंग से दूसरे अंग में जाते हैं पादप हार्मोन? तो विसरण द्वारा। एवं वृद्धि, विकास तथा पर्यावरण के प्रति अनुक्रिया के, पर्यावरण के प्रति अनुक्रिया के समन्वय समन्वयन में सहायक सहायता करते हैं, पादप हार्मोन कहलाते हैं। उसे क्या कहते हैं? पादप हार्मोन कहते हैं। ऑक्सीन तथा जिब्रेलिन इसके उदाहरण है। पादप हार्मोन के तो सात उदाहरण हम आपको बता दिए हैं, लेकिन यहाँ पर दो ही दिए, ऑक्सीन और जिब्रेलिन। तो ये दो आप मुख्य रूप से यहाँ पर लिख दीजिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, छुई मुई पादप की पत्तियों की गति प्रकाश की ओर प्ररोह की गति से किस प्रकार भिन्न है? देखिए, प्रकाश की ओर प्ररोह की गति क्या है, अगर बात करें इसके बारे में तो प्रकाश की ओर प्ररोह की गति जो है ये प्रकाशानुवर्तन है। पौधे के भाग का प्रकाश के ओर गति करना प्रकाशानुवर्तन कहलाता है। लेकिन छुई मुई पादप की पत्ती का गति जो है वो प्रकाश के कारण नहीं होती, वो तो छूने के कारण होती है। तो दोनों किस प्रकार भिन्न है वो बताना है। तो लिखेंगे, छुई मुई पादप की पत्तियों की गति स्पर्श उद्दीपन के कारण होती है, बिल्कुल सही। छुई मुई पौधा के पत्ता में जो गति होता है, जब जैसे ही आप छूते हैं तो वो संकुचित हो जाता है। ये किसके कारण हुआ? तो ये स्पर्श उद्दीपन के कारण हुआ, यानी कि छूने के कारण हुआ। इसमें पत्तियां मुरझा जाती हैं तथा किसी प्रकार की वृद्धि नहीं होती हैं। छुई मुई जब मुरझा जाती है तो ये वृद्धि नहीं हुआ जी, ये तो मुरझाना हुआ एक तरह से। यह अनुक्रिया तुरंत होती है, जैसे आप छुएंगे कि वो मुरझा जाएगा। इसके विपरीत यानी कि इसका जस्ट उल्टा जो है, प्रकाश की ओर प्ररोह की गति जो है एक वृद्धि गति है, यानी कि प्रकाशानुवर्तन में पौधे के पत्ते या तनों का वृद्धि होता है, जो प्रकाश उद्दीपन के प्रभाव में प्रकाश संवेदी रसायन के रसायन रसायन से उत्प्रेरित होता है। तो प्रकाशानुवर्तन तो एक गति जो है वो वृद्धि गति है, क्योंकि वृद्धि करती है पौधे यहाँ पर, और ये प्रकाश रसायन के कारण होती है, जबकि छुई मुई तो छूने से होती है। तो ये आप इस तरह से डिटेल में आंसर लिखेंगे, कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है कि एक पादप हार्मोन का उदाहरण दीजिए जो वृद्धि को बढ़ावा बढ़ाता है। तो सिंपल तो है, वृद्धि को बढ़ाने वाले सारे हार्मोन को पढ़ के आए हैं, जिब्रेलिन उसमें सबसे आगे हैं। जिब्रेलिन वृद्धि हार्मोन है पौधों के लिए। बात करेंगे चौथा नंबर क्वेश्चन के लिए, किसी सहारे से, सहारे के चारों ओर प्रतान की वृद्धि में ऑक्सीजन किस प्रकार सहायक है। आपको पता होगा कि अगर कोई लत्ती लगाते हैं, हम लता, लत्ती वाला पेड़ लगाते हैं और उसके लिए मचान बना देते हैं, उसके लिए क्या बना देते हैं, मचान बना देते हैं धागा से या फिर आप बांस वगैरह से ये मचान बना देते हैं। नीचे से पत्ती पौधा जाती है, इस पर पूरा फलती फूलती है, एकदम पूरा छा जाती है। तो वही है, किसी सहारे के चारों ओर प्रतान की वृद्धि जो लगती है उसकी वृद्धि में ऑक्सीन लिखा है, ऑक्सीन होना चाहिए, किस प्रकार ये सहायक है, ये आपको क्या करना है बताना है। तो समझिएगा ध्यान से, होता क्या है, लिखेंगे कि ऑक्सीन नामक हार्मोन प्ररोह के प्रभाग में, प्ररोह के प्रभाग में संश्लेषित होता है। प्ररोह के प्रभाग में, प्ररोह जो होता है पत्तों में आपने स्प्रिंग जैसा देखा होगा उसमें विकसित होता है। यह हमेशा प्ररोह के छाया में स्थित भाग में जो है विसरित करता है और उस क्षेत्र की कोशिकाओं की लंबाई में वृद्धि को जो है उत्प्रेरित करता है। इसके कारण प्ररोह प्रकाश की ओर होती है। होता क्या है कि ये जो आपका ऑक्सीजन है मुख्य रूप से उस भाग में उत्पन्न होता है जो भाग पौधा का छाया में हो। अब छाया में अगर ये विकसित होगा तो वो भाग जस्ट जो है प्रकाश में आने की कोशिश करेगा और वो प्रकाश में उसका वृद्धि हो जाएगा, प्रकाश में वो बढ़ जाएगा। तो ये इस तरह से आप समझ सकते हैं कि किस तरह से ऑक्सीजन जो है वो सहायक होते हैं। नेक्स्ट काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लीजिए इसको। ये कितना महत्वपूर्ण है समझने की कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चन है कि जलानुवर्तन दर्शाने के लिए एक प्रयोग की अभिकल्पना कीजिए। जलानुवर्तन दर्शाइए, जिसमें एक प्रयोग को दिखाना है, एक प्रयोग करके दिखाना है कि हाँ जलानुवर्तन होता है। तो हमने तो आपको बताया था कि ये मान लीजिए आपकी आपका खेत है, यहाँ पर पौधा है, ठीक, यहाँ पर इसका जड़ है। अब यहाँ पर आप क्या कीजिए, मान लीजिए कि पानी यहाँ पर डालना है, इस वाले क्षेत्र में आपको हल्का टपकते हुए पानी डालना है, तो पौधे के जो जड़ हैं वो आपको इधर की ओर मुड़ा हुआ दिखाई देगा जब आप देखेंगे ध्यान से तब, या फिर वो मिट्टी को यहाँ से हटा करके देखेंगे तब। तो ये भी एक प्रयोग है। यहाँ पर हम कुछ अलग प्रयोग करने वाले हैं। जलानुवर्तन दर्शाने के लिए एक प्रयोग की अभिकल्पना करना है, तो क्या प्रयोग कर सकते हैं? प्रयोग कीजिए क्या, दो गमला ले लीजिए। क्या लीजिए, दो गमला ले लीजिए। गमला क्या लीजिएगा, शीशा का इस तरह का बर्तन ले लीजिए, इस तरह का बर्तन, ये है फर्स्ट बर्तन, ठीक है। इसमें यहाँ तक मिट्टी भर दीजिए, यहाँ तक मिट्टी भर दीजिए, यहाँ पर पौधा लगा दीजिए, यहाँ पर क्या लगा दीजिए, पौधा, यहाँ पर पौधा लगा दीजिए।
इसका जड़ ऐसे है, ठीक है। अब इसमें एकदम भरपूर पानी दीजिए, भरपूर पानी, ठीक है, पूरे सभी जगह पर पानी, सभी जगह पर आपको क्या करना है, पानी देना है। तो इसका जड़ देखिएगा कि अगर पूरा जगह पर पानी है तो मुख्य रूप से नीचे की ओर ही बढ़ा हुआ दिखेगा। इसका जड़ मुख्य रूप से नीचे के ओर ही बढ़ा हुआ दिखेगा। अब एक गमला और लीजिए, इस तरह का गमला लीजिए। इसमें क्या कीजिएगा, मतलब ये कुछ बर्तन टाइप है, समझ सकते हैं बातों को। यहाँ तक मिट्टी भर दीजिए, इसमें पौधा फिर से लगाइए। यहाँ पर अगर पौधा लगाइएगा तो क्या होगा, ध्यान दीजिएगा। ये मान लीजिए कुछ इस तरह का पौधा है। अब इसमें सभी जगह पर पानी मत दीजिए, यहाँ पर पानी दीजिए। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपने क्या करा, कुछ मिट्टी के बर्तन में यहाँ पर पानी भर दिया आपने, मिट्टी के बर्तन में यहाँ पर क्या कर दिया, पानी भर दिया, ठीक है। यहाँ पर पानी डाल रहे हैं आप मिट्टी के बर्तन में, तो मिट्टी का बर्तन तो हल्का हल्का पानी इसके चारों साइड निकलेगा, हल्का हल्का पानी निकलेगा, हल्का हल्का, बहुत ही कम मात्रा में। तो अब देखिएगा कि इसका जड़ आप देखे थे कि ऐसा था, ठीक है, लेकिन इसका जड़ अब इधर की दिशा में गति करना शुरू कर देगा, इधर की दिशा में गति करेगा, इधर की दिशा में जड़ क्या करेगा, गति करेगा, यानी कि जल के दिशा में गति करेगा। अब आप मिट्टी को हटा करके पौधा को उखाड़ करके देखिएगा तो आपको ये पूरा एकदम सिस्टम अच्छा से दिखाई देगा, इसमें कोई दिक्कत जो है नहीं आएगा। तो ये प्रयोग करके आप दिखा सकते हैं। हमने लिख भी दिया यहाँ पर कि शीशे की दो नाद लेकर उन्हें दो तिहाई भाग तक मिट्टी से भर देते हैं। नाद ए और नाद बी में समान प्रकार के दो नन्हे पौधे आरोपित कर देते हैं। दो छोटे छोटे पौधा हमने क्या कर दिया, लगा दिया। नाद ए में एक समान रूप से सिंचाई करते हैं। ये मान लीजिए कि नाद ए है, इसमें सभी जगह पर पानी आपको पटाना है, पूरा सिस्टम से एकदम कहीं भी पानी का कमी नहीं होना चाहिए। तथा नाद बी की मिट्टी में एक मिट्टी का बर्तन है ना, गहराई तक व्यवस्थित करके उसमें जल भर देते हैं। यानी कि मिट्टी का बर्तन यहाँ पर हमने क्या करा, इसमें रख दिया और इसमें पानी भरा हमने, मिट्टी के बर्तन में पानी भरा। ये बी गमला है। मिट्टी की सिंचाई नहीं करते हैं, इसमें मिट्टी में पानी नहीं देते हैं, इस बर्तन में ही पानी देते हैं, ठीक है। आ, मिट्टी की सिंचाई नहीं करते हैं। कुछ दिनों के बाद पौधों के जड़ों की आ, पौधों की ज, पौधों के जड़ों को क्षति पहुंचाए बिना खोदकर बाहर निकालते हैं। तब हमें पता, हम पाते हैं कि नाद बी के पौधे की जड़ एक दिशा में मुड़ी हुई है, जिस दिशा में, हाँ, एक दिशा में मुड़ी हुई है जिस दिशा में जल के जल से भरा हुआ मिट्टी का पात्र रखा हुआ है। कुछ दिन के बाद जब आप इसको खोलेंगे, मतलब मिट्टी हटा करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसका जड़ तो एकदम सीधा नीचे की ओर विकास कर रहा है, लेकिन नाद बी का जो पौधा है उसका जड़ पानी के बर्तन की ओर गति किया हुआ है। पानी के बर्तन की ओर क्या किया हुआ है, गति किया हुआ है। जबकि नाद ए के पौधों की जड़ें बिल्कुल सीधी हैं, इसमें जलानुवर्तन का प्रदर्शन होता है। और ये जो आपने प्रयोग किया, इस प्रयोग से जलानुवर्तन का क्या होता है, प्रदर्शन होता है। ये बात आप क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम लोगों ने अभी इस चैप्टर से रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड सारा का सारा क्वेश्चन भी कर लिया। आज इतना ही रखेंगे। अगले क्लास में मेरा टॉपिक होगा यहाँ पर जंतु हार्मोन। तो जंतु हार्मोन पूरा डिटेल में अगले क्लास में हम लोग क्या करेंगे, पढ़ेंगे। Thank you so much, good bye, take care, मिलते हैं अगले क्लास में।